और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की याचिका पर Delhi High Court में सुनवाई जारी है। ईडी ने कोर्ट में केजरीवाल के खिलाफ दस्तावेज दिए। फिलहाल जज केजरीवाल से जुड़े दस्तावेज देख रहे हैं और ईडी ने कहा कि सिर्फ कोर्ट को फाइलें दिखाई जाएंगी और याचिकाकर्ता को फाइलें नहीं दिखाई जाएंगी। तो देखिए, लगातार सुनवाई जारी है। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की याचिका पर यह पूरी सुनवाई Delhi High Court में इस वक्त चल रही है और ईडी ने कोर्ट में केजरीवाल के खिलाफ दस्तावेज भी दिखाए हैं, वो भी सामने कोर्ट के सामने पेश किए हैं। और फिलहाल जज केजरीवाल से जुड़े दस्तावेज इस वक्त देख रहे हैं और ईडी ने यह भी कहा कि सिर्फ कोर्ट को फाइलें दिखाई जाएंगी और याचिकाकर्ता को फाइलें नहीं दिखाई जाएंगी। और दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने केजरीवाल पर हमला बोला, तो वहीं आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने केजरीवाल को समन्स पर सवाल उठाए।
मैं हैरान हूं Arvind Kejriwal की इस मूव को देखकर, क्योंकि कल ही माननीय न्यायालय ने स्पष्ट किया था कि आपको जांच एजेंसी के सामने जाना चाहिए, और जिस तरह से बार बार ये कोर्ट की अवहेलना कर रहे हैं या जांच एजेंसी की अवहेलना कर रहे हैं, मुझे लगता है कि अब ये स्थिति स्पष्ट हो चुकी है कि Arvind Kejriwal की संलिप्तता घोटाले में है और वो सिर्फ टाइम गेन करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बेहतर यही होगा कि आप जांच एजेंसी के सामने जाएं, जैसा कल माननीय न्यायालय ने भी कहा था, अपनी स्थिति स्पष्ट करें, उसके बाद जो सच है वो सामने आने दीजिए।
दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी ईडी के समन्स के खिलाफ Delhi High Court गए हैं। नो कोअर्सिव एक्शन की अपील लेके वो हाई कोर्ट गए हैं। वो चाहते हैं कि वो ईडी की इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करें, ईडी के साथ कोऑपरेट करें, लेकिन हमारा ऐसा मानना है कि ईडी अब एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं है, बुला के उनको गिरफ्तार करना चाहती है। अगर ईडी का इरादा साफ है, वो सिर्फ जांच चाहती है, तो वो कोर्ट में खड़े होकर कहे कि हम Arvind Kejriwal को गिरफ्तार नहीं करेंगे।
Arvind Kejriwal को बार बार जो समन्स भेजे जा रहे हैं उस पर आम आदमी पार्टी की ओर से बार बार कई तरीके के सवाल उठाए जा रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि इस वक्त Arvind Kejriwal की जो याचिका है उस पर Delhi High Court के अंदर सुनवाई इस वक्त जारी है और तमाम जो दस्तावेज हैं वो ईडी की ओर से इस वक्त कोर्ट के सामने रखे गए हैं। जावेद मंसूरी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जावेद, फिलहाल क्या चल रहा है कोर्ट के अंदर, आगे किस तरीके से कार्रवाई आगे बढ़ रही है?
देखिए, लंच से पहले कोर्ट ने कहा था कि Arvind Kejriwal के खिलाफ आपके पास क्या कोई दस्तावेज है। ईडी ने कहा हमारे पास दस्तावेज है लेकिन हम ओपन कोर्ट में नहीं रख सकते। तो जज ने कहा कि आप हम, हमारे पास हमें दीजिए दस्तावेज। लंच ब्रेक के बाद ईडी ने जो दस्तावेज है वो जजेस को सौंपे, जिसके बाद अब आगे की सुनवाई चल रही है। ईडी लगातार इस बात का विरोध कर रही है कि Arvind Kejriwal को राहत नहीं दी जानी चाहिए। राहत मतलब कि इंटरिम जो प्रोटेक्शन है गिरफ्तारी से जो कि मांगी गई है उसको ना दिया जाना चाहिए। ये ईडी की तरफ से बार बार कहा जा रहा है। तो वहीं ये भी ईडी की तरफ से कहा गया है कि Arvind Kejriwal कोई उम्मीदवार नहीं है, इन्हें पहली बार नहीं बुलाया गया है और ये कहा गया है। तो लगातार अभी जो सुनवाई है वो चल ही रही है और अभी इसमें फैसला आना बाकी है।
जी
ये लगातार मामले की सुनवाई आगे जारी है। जी
जी और ईडी ने यहाँ पर यह भी कहा है कि सिर्फ जो फाइलें हैं वो कोर्ट को ही दिखाई जाएंगी, जो याचिकाकर्ता है उनको नहीं दिखाई जाएंगी। इस पर क्या कोर्ट की कोई टिप्पणी?
देखिए, ये कहा गया था जो ईडी के वकील हैं उनकी तरफ से कि ये जो हम सबूत आपको, दस्तावेज आपको सौंप रहे हैं, ये सिर्फ आप देखिएगा, ये याचिकाकर्ता यानी जो Arvind Kejriwal के वकील हैं उनको ना दिए जाएं, ये मांग उन्होंने कही है और हुआ भी यही। जो कोर्ट है उसने वो दस्तावेज देखे, देख वापस उसी तरह से ईडी को वापस कर दिया। ये अभी तक इस मामले में सुनवाई में हुआ है। जी
और जावेद, इसके अलावा और क्या अपडेट है ये भी आपसे जानना चाहेंगे। अभी फिलहाल हमें कोर्ट के फैसले का इंतजार तो यहाँ पर करना पड़ेगा, लेकिन आगे जो कानूनी प्रक्रिया है वो किस तरीके से चलती हुई दिखेगी?
देखिए, जो आज Arvind Kejriwal की तरफ से याचिका दाखिल की गई है उसमें अंतरिम राहत की मांग की गई है। मतलब कि अगर ईडी बुलाती है, उनकी तरफ से कहा गया कि वो पूछताछ में सहयोग करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उनको गिरफ्तार ना किया जाए। उनकी तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी पैरवी कर रहे थे, उन्होंने भी कोर्ट को यही कहा है कि वो जांच में सहयोग करने के लिए तैयार है, लेकिन गिरफ्तार उनको ना किया जाए। तो इसी पर सुनवाई हो रही है। कल दरअसल सुनवाई हुई थी, जो ईडी ने दस समन जारी किए थे उसकी वैधता को लेकर वो सुनवाई योग्य है या नहीं, उस पर अगली सुनवाई बाईस अप्रैल को होगी। ये कल का डेवलपमेंट है। आज इस पर सुनवाई हो रही है, क्या उन्हें राहत मिलेगी गिरफ्तारी से या नहीं।
जी जावेद, तो वहीं केजरीवाल पर बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच वार पलटवार का दौर भी शुरू हो गया है।
कितनी बड़ी विडंबना है कि केजरीवाल जी, जिन्होंने अपना राजनीतिक जीवन इस सिद्धांत पे शुरू किया कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ाई लड़ेंगे, भ्रष्टाचार होने नहीं देंगे, आज भ्रष्टाचार के खिलाफ एक जांच से स्वयं भाग रहे हैं। इस बात को नकारना नहीं चाहिए, भूलना नहीं चाहिए कि केजरीवाल जी आठ बार समन को त्याग चुके हैं। कोई बहाना बनाए, मैं विपासना में हूं, चुनाव में व्यस्त हूं, अभी मेरे पास समय नहीं है, ये गैर कानूनी है। आज कोर्ट के सामने गुहार लगा रहे, शर्त लगाना चाहते हैं। कोर्ट तय करेगा, हर व्यक्ति का अधिकार है कोर्ट के सामने जाए। लेकिन बड़ा प्रश्न यह है, केजरीवाल जी इतना घबरा क्यों रहे हैं और भाग क्यों रहे हैं?
ये साफ दिख रहा है कि ईडी को पूछताछ से मतलब नहीं है। पिछले दो साल से पूछताछ चल रही है, हजारों जगह छापे हो चुके हैं, आज तक कोई सबूत नहीं मिला। लेकिन बार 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 सम्मन सिर्फ इसलिए दिया जा रहा है कि किसी भी तरह से राजनीतिक मकसद से Arvind Kejriwal जी को गिरफ्तार किया जाए। उस गिरफ्तारी को लेकर के अदालत में आज अर्जी लगाई गई है कि अदालत जो है उस गिरफ्तारी पर रोक लगाए, कोई ऐसी एक्शन पे रोक लगाए।